मसल बनाने के लिए लोग जिम जाते हैं कसरत करते हैं लोग कहते हैं स्वामे जी मसल नहीं बनती प्रोटीन भी लेता हूँ दुनिया भर के यतन करता हूँ लिकिन मसल डैवलप नहीं होरी है उसके लिए कोई ऐसा देसी, घरेलू नो उसका बता दो जिसको लेते ही हमारी मसल डेवलप होना शुरू हो जाए तो आज मैं आपको बहुत बढ़िया घर पर त्यार होड़े वाला नुसका बता रहा हूँ आप इसे करना आप खुद कहेंगे कि हाँ मजा आगया इतना अच्छा असर आगया और वो भी देशी चीज़ घर पे मुझे पता है मैं क्या खा रहा हूँ मैं बजार की चीज़े नहीं खा रहा हूँ मैं अपने सामने बना के अपने हाथ से खा रहा हूँ बदाम लें गुर्बंदी गुर्बंदी बदाम छोटा वाला बदाम होता है आप बजार में जब जाकर पंसारी से मांगेंगे गुर्बंदी बदाम दे दो तो वो आपको दे देगा आपको समझ आजाए कि मैं कौन से वाला बदाम कर रहा हूँ जिसमें से बदाम का तेल निकलता है वो वाला बदाम मालो आपने धाइसो ग्राम बदाम लिए और धाइसो ग्राम अलसी के बीज जिसे फलेक्स सीड भी बोलते है धाइसो ग्राम अलसी के बीज धाइसो ग्राम गुर्बंदी बदाम ये दोनों को अच्छे से पीस कर रख लें रोज एक चम्मच सुभा एक चम्मच शाम थोड़े सी दही में मिलाकर रोज सुभा शाम खाना शुरू कर दें आप कहोगे दिनों में मसल डैवलप होना शुरू होगे शरीर पूरी स्ट्रेंथ आ जाएगी शरीर में दम आएगा और आप जो एकसरसाइज कर रहे हैं वो आपके उपर नूर लाने लग जाएगी निखार लाने लग जाएगी और आपकी बॉड़ी जो है वो डैवलप होना शुरू हो जाएगी